आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Academy24x7 के इस करंट अफेयर्स के वीडियो क्लास में। दोस्तों, आज है 18 जनवरी और हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के एमसीक्यूज़ के बारे में और उन एमसीक्यूज़ से बनने वाले आपके जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको भी हम वीडियो में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट से। जी हाँ, ये, ये चेंजमेंट मैंने कुछ ही दिनों से किया हुआ है। तो आज कोट ऑफ द डे है, अगर आप फेल्योर को अटेंशन नहीं देंगे तो आप कभी भी सक्सेस नहीं मिलेगी। यानी कि अगर आप फेल होने से डरते रहेंगे कि मैं फेल ना हो जाऊं, फेल ना हो जाऊं, तो आप कभी भी सक्सेस नहीं छू पाएंगे। ठीक है, अगर आप ज़िंदगी में फेल होते हैं तो आपको पता चलता है कि हमने गलती कहाँ पर की और अगली बार हम उसको सुधारेंगे और अपने हम अपनी सक्सेस को सिक्योर करेंगे। ठीक है, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है। हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? आप सभी लोग जानते हैं कि प्रत्येक वर्ष हेनले पासपोर्ट सूचकांक जारी किया जाता है और ऐसा माना जाता है कि इस सूचकांक को दुनिया के सबसे पावरफुल पासपोर्ट इसमें शामिल किए जाते हैं, उनको उनकी रैंकिंग के हिसाब से सजाया जाता है। तो जो भारत को इस बार स्थान मिला है वो पचासवां स्थान मिला है, एट्टी फिफ्थ ऑप्शन डी आपका सही होगा। अगर बात करें पिछले वर्षों की तुलना में 2019 और 2020 की तुलना में तो भारत की रैंकिंग में थोड़ी सी गिरावट आई है। 2019 में भारत की रैंकिंग थी 82 एंड 2020 में रैंकिंग थी 84, ठीक है ना। और आप देख रहे हैं 2021 में कौन सी है, 85। तो थोड़ी सी भारत की रैंकिंग में थोड़ा सा गिरावट आई है। इस सूची में किसी पासपोर्ट को किस आधार पर शामिल किया जाता है या किस आधार पर रैंकिंग प्रदान की जाती है, तो इस पासपोर्ट में जो रैंकिंग प्रदान की जाती है वो पासपोर्ट धारक, इसका मतलब क्या होता है कि जिसके पास मान लीजिए पासपोर्ट है वो बिना किसी पूर्व वीज़ा के, यानी कि आपको वीज़ा पहले ना लेना पड़े और आप कितने देशों में यात्रा कर सकते हैं, ये इंडेक्स आपको बताती है। ठीक है, यानी कि आप पूर्व वीज़ा नहीं लेते हैं तो कब, जब आप उस देश पहुंच जाएंगे तो वीज़ा ऑन अराइवल, आपने साथ सुना भी होगा कि वीज़ा ऑन अराइवल एक शब्द होता है या फिर ऐसा कहा जाता है। तो ये ऐसा होता है कि आप पहले से कि-, किसी देश की यात्रा पर जाएं तो पहले से वीज़ा ना लें, आप जब उस देश में पहुंच जाएं तो और तभी आपको वीज़ा मिल जाए। ठीक है, तो ये इसी के आधार पर आपकी ये इंडेक्स तैयार की जाती है। इसे 2006 से शुरू किया गया था, इस इंडेक्स को 2006 से इसको प्रकाशित किया जा रहा है और इसमें 199, 199 देशों को शामिल किया गया है, 199 देशों के पासपोर्ट को शामिल किया गया है। सबसे मजबूत, सबसे मजबूत जो पासपोर्ट है वो किस देश का है? जापान का। जी हाँ, नंबर 1 पर है और इसको इस बार 191 मार्क्स दिए गए, अंक दिए गए, यानी कि अगर आप के पास जापान का पासपोर्ट है तो आप एक सौ इक्यानवे देशों में बिना किसी पूर्व वीजा के जा सकते हैं। ठीक है, दूसरा स्थान है सिंगापुर का और तीसरे स्थान पर संयुक्त रूप से दो देश हैं, जर्मनी और दक्षिण कोरिया। तो पहले स्थान पर हो गया जापान, दूसरे स्थान पर सिंगापुर और तीसरे स्थान पर जर्मनी और दक्षिण कोरिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका ये इंडेक्स है, जरूर से याद रखें, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बात हो गई पहले दूसरे तीसरे की, भारत की भी बात हो गई, लेकिन अब एक बात रह जाती है आखिरी में, क्या कि सबसे आखिरी में कौन से देश हैं? तो ई सीरिया, इराक और अफगानिस्तान सबसे आखिरी में आपके सूचकांक में देश हैं। ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में भारत मौसम विज्ञान विभाग ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की 1875 में स्थापना हुई थी। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं कि भारत मौसम विज्ञान विभाग ने अपना एक सौ छियालीसवां स्थापना दिवस मनाया और कब मनाया ये? 15 जनवरी 2021 को। ठीक है, 15 जनवरी 2021 को, जब आपका क्या होता है, भारतीय सेना दिवस होता है। कब होता है? प्रत्येक वर्ष 15 जनवरी को। तो इस हिसाब से यानी कि दो इंपॉर्टेंट डेज होते हैं 15 तारीख को, एक तो आपका भारतीय सेना दिवस और दूसरा भारत मौसम विज्ञान विभाग दिवस या फिर स्थापना दिवस। ठीक है, भारत मौसम विज्ञान विभाग की जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? नई दिल्ली में है, देश की राजधानी नई दिल्ली में। वीडियो के दौरान आपको दी गई जानकारी पसंद आती है, वीडियो आपको पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप कोई सजेशंस देना चाहते हैं तो आप बिना किसी एजिटेशन के सजेशन आप अपना दे सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में दो दिवसीय पासपोर्ट स्टार्टअप अप स्टार्टअप इंडिया अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की शुरुआत कहां पर हुई? जी हाँ, यह एक बहुत ही बड़ा अंतर्राष्ट्रीय स्टार्टअप सम्मेलन है। तो इसकी स्थापना देश की राजधानी नई दिल्ली में हुई। ऑप्शन बी आपका सही होगा। इसे इस बार नाम दिया गया है, क्या नाम दिया गया है? प्रारंभ। जी हाँ, इसे इस बार प्रारंभ नाम दिया गया है। इसमें 25 देशों के साथ बिम्स्टेक कंट्रीज भी शामिल हो रही हैं। आपको ध्यान देना है बिम्स्टेक। इसका फुल फॉर्म कभी-कभी आपसे पूछ दिया जाता है, एक बार आप ध्यान से सुन लें। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. एक बार फिर से मैं दोहरा देता हूं, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. ये बिम्स्टेक का फुल फॉर्म होता है, जो एग्जाम में काफ़ी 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 बार पूछ लिया जाता है। मैं आपसे एक क्वेश्चन यहीं पर पूछता हूं, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि भारत के पूर्व में क्या है, बे ऑफ बंगाल है, और पश्चिम में क्या है, आ, अरब सागर है। यानी मेरा कहने का मतलब है कि बंगाल की खाड़ी और अरब सागर है, या फिर आप कह सकते हैं कि खंबात की खाड़ी और कच्छ की खाड़ी है, ठीक है। तो जब आप इंग्लिश वर्जन इसको लिखेंगे, यानी कि बंगाल की खाड़ी को इंग्लिश में लिखेंगे तो आप बे ऑफ बंगाल लिखेंगे, लेकिन जब आप कच्छ की खाड़ी या खंबात की खाड़ी के बारे में इनको इंग्लिश में लिखेंगे तो आप लिखेंगे gulf of Khambhat and gulf of Kutch. तो ऐसा क्यों है? एक के लिए आप बे वर्ड यूज़ कर रहे हैं इंग्लिश में और एक के लिए गल्फ आप यूज़ कर रहे हैं इंग्लिश में। अगर आपको डिफरेंस पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। तो बात हो रही है स्टार्टअप की, ठीक है। तो बिम्स्टेक का फुल फॉर्म मैंने आपको बता दिया। अब यह कब से शुरू किया गया? तो भारत सरकार द्वारा 2016 से आयोजित किए जा रहे स्टार्टअप इंडिया सम्मेलन का अब तक का यह सबसे बड़ा संस्करण है, ठीक है ना। हाँ, अब तक का सबसे बड़ा संस्करण है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौथा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में चर्चित भारत सरकार का कौन ऐसा कौन सा पहला रेलवे स्टेशन है जिसे ग्रीन बिल्डिंग प्रमाण पत्र मिला है? ठीक है, हाल ही में चर्चित भारत का ऐसा कौन सा पहला रेलवे स्टेशन है जिसे ग्रीन बिल्डिंग प्रमाण पत्र मिला है? तो यह रेलवे स्टेशन है नर्मदा नर्मदा नदी के किनारे स्थित स्टैचू ऑफ यूनिटी, जहां पर आपकी है, ठीक है ना। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो मूर्ति है आपकी वो जहाँ कहाँ पर है? केवड़िया में है। तो ये है आपका Kevadia railway station, option C आपका सही होगा। केवड़िया कहाँ है आपका? ये नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, नर्मदा जिले में है, जहाँ पर आपकी नर्मदा नदी बहती है और जहाँ पर जिस नदी के किनारे आपका स्टैचू ऑफ यूनिटी है। ये आपका अभी एसएससी जेई में क्वेश्चन आया था कुछ दिन पहले, और रेल rrb ntpc में भी आपका ये क्वेश्चन आया था कि जो आपकी स्टैचू ऑफ यूनिटी है वो किस गांव में स्थित है। तो आपको याद रखना है केवड़िया गांव है वो, ठीक है ना। हाँ, एक चीज़ और, rrb ntpc का नाम आया तो मैं बताना चाहूँगा, चैनल पर rrb ntpc के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिए गए हैं, तो उनको अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर से जाकर देख लें। अगर आप rrb ntpc का एग्जाम देने जा रहे हैं, अगर नहीं भी देने जा रहे हैं, अगर आप वो वीडियोस देखते हैं तो आपके जीएस में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट होगा, यानी कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो वीडियोज़। एक है इंपॉर्टेंट डेज़ का, इंपॉर्टेंट डेज की थीम का और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का। दूसरा है जो आपके आरआरबी में पूछा जा रहा है बहुत टॉपिक बहुत से ज़्यादा, किससे? महात्मा गांधी के जीवन से संबंधित, यानी कि आपके एग्जाम से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं महात्मा गांधी से रिलेटेड, उस वीडियो मैंने कवर किए हैं, ठीक है। तो उन वीडियोस को आप जरूर से जा करके देख लीजिएगा। पांचों क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में चर्चित गवी गंग गंगाधरेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? अच्छा, स्टैचू ऑफ यूनिटी का आपको हाइट बतानी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ठीक है। हाँ, जल्दी से कमेंट कर दीजिए स्टैचू ऑफ यूनिटी की कितनी हाइट है। हाल ही में चर्चित गवी गंगाधरेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो यह मंदिर आपका कर्नाटक बेंगलोर में है। कहाँ पर? बेंगलोर कर्नाटक में है। ऑप्शन बी आपका सही होगा। यह किस भगवान का मंदिर है? यह भगवान शिव का मंदिर है। यह भगवान शिव को समर्पित गुफा मंदिर है, ठीक है। इसकी विशेषता क्या है? तो यह एक रॉक कट वास्तुकला का उदाहरण है, ठीक है। रॉक कट का क्या मतलब है भाई?
चलिए देखते हैं, बात करते हैं इसके बारे में, थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। तो रॉक कट का मतलब है यानी कि एक समूचे पत्थर को काट करके इसको बनाया गया है, उसी समूचे पत्थर में इसको उकेर दिया गया है इस आ, मंदिर को। इसकी एक विशेषता है, ठीक है। इस बार ये चर्चा में क्यों आ गया? क्योंकि हर साल यहाँ पर मकर संक्रांति के दिन इस गुफा में लाखों श्रद्धालु आते हैं और यहाँ फिर एक उत्सव टाइप में आपका मनाया जाता है। तो यहाँ पर ये मंदिर है, तो इस मंदिर में जो गर्भगृह है इसका यानी कि जहाँ पर इस भगवान शिव की मूर्ति स्थित है, तो वहाँ पर सूर्य की किरणें आती हैं। जब वो सूर्य की किरणें उस जगह पर पड़ती हैं, फिर वहाँ पर उत्सव मनाना शुरू किया जाता है। तो इस बार क्या है, मौसम ने खेल बिगाड़ दिया और वो बादल आ गए सूर्य के आगे, तो क्या है, सूर्य की किरणें उस मूर्ति पर या शिव की, शिव जी की मूर्ति पर नहीं पड़ी, जिससे कि क्या है, उत्सव में थोड़ी सी बाधा उत्पन्न हो गई। तो जब यह सूर्य की किरणें शिवलिंग की, शिवलिंग पर एक घंटे के लिए गिरती हैं, जब यह नंदी के सींगों के बीच से गुजरती हैं, ठीक है, कितने देर के लिए गिरती हैं? सिर्फ एक घंटे के लिए, और ये आपका के, नंदी के सींगों के बीच से गुजरती हुई जाती हैं। लेकिन इस वर्ष बादल आ गए जिससे कि ऐसा नहीं हो पाया, ठीक है। हाँ, तो याद रखें यह मंदिर आपका कहाँ पर है? कर्नाटक बेंगलोर में है और यह भारतीय रॉक कट वास्तुकला का एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है। चलिए छठा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में जाने माने भारत किस भारतीय अमेरिकी लेखक का निधन हो गया? तो इनका नाम है वेद प्रकाश मेहता, ऑप्शन ए आपका सही होगा। ये बहुत से रोगों से घिरे हुए थे, है ना, बचपन से ही ये काफ़ी इन्होंने संघर्ष किया है, क्योंकि बचपन में जब ये तीन साल के थे तो मेनिनजाइटिस की वजह से इनकी क्या है, अपनी आँखों की रोशनी खो दी। फिर भी इन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया। समझ लीजिए इसी इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि इनको लेखक, लेखक भी ये बन गए, ठीक है ना। हाँ, इनकी आँखें ना होते हुए भी इन्होंने लगभग चौबीस किताबें लिखी, ठीक है। और ये अमेरिका में फेमस थे, किसके लिए? कि अमेरिकी पाठकों को ये भारत के बारे में बताने के लिए बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदार थे, यानी कि भारत को बहुत ही बताते रहते थे, भारत के बारे में जानकारियाँ वहाँ पर देते रहते थे, ठीक है। हाँ, जब इनकी मृत्यु हुई तो ये पार्किंसन रोग से ग्रसित थे, ठीक है। बचपन में इनको मेनिनजाइटिस हुई जिसकी वजह से आंखों की रोशनी खो दी, और जब इनकी मृत्यु हुई तब ये पार्किंसंस रोग से प्रभावित थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, सातवां क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में चर्चित जल्लीकट्टू खेल किस राज्य में खेला जाता है? जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा फेमस खेल है आपका और हर वर्ष हर साल आपका विवाद में रहता है। तो जल्लीकट्टू खेल ये आपका तमिलनाडु में खेला जाता है, ऑप्शन बी आपका सही होगा। तो यह खेल पोंगल के दौरान जनवरी के दूसरे सप्ताह में मनाया जाता है, ठीक है। यह साल यह दो हज़ार साल पुरानी परंपरा है। कितने साल पुरानी परंपरा है? दो हज़ार साल पुरानी परंपरा है, जो एक प्रतिस्पर्धी खेल है। इसमें क्या होता है, इसमें क्या है, जो बुल मालिक हैं, एक तो उनके सम्मानित किया जाता है। क्यों सम्मानित किया जाता है? क्योंकि वो बुल को पालते हैं और पशु पशु प्रजनन के लिए पालते हैं, ठीक है ना। यानी कि बुल प्रजनन करते रहें और इस तरीके से क्या है, खेल की एक रोचकता या फिर यूँ कहें कि ये खेल बना रहे और हम एक पशुपालन भी में भी बढ़ोतरी करी जा सके, ठीक है। एक प्रकार से एक हिंसक कैटेगरी वाला खेल है। क्या होता है इसमें? इसमें प्रतियोगी पुरस्कार के लिए बैल को बांधने की कोशिश करते हैं। ठीक है, यदि वे पास हो जाते हैं तो इनाम उनका हो जाता है प्रतियोगियों का, अगर वह असफल हो जाते हैं तो जिस भी व्यक्ति का बैल है यानी कि बैल के मालिक को वो पुरस्कार मिल जाता है। ठीक है, इसी तरीका का एक खेल आपका कर्नाटक में खेला जाता है, उसको लेकिन अलग नाम दिया जाता है, उसको नाम दिया जाता है कंबाला। ठीक है, क्या नाम दिया जाता है? कंबाला। तो कंबाला जो खेल है कर्नाटक में खेला जाता है आपका, लगभग ऐसे ही मिलता जुलता हुआ आपका ये खेल है। कौन सा? जल्लीकट्टू। जल्लीकट्टू के बारे में एक क्वेश्चन और बनता है क्या कि इस बार जो भारत की तरफ से ऑस्कर में आधिकारिक प्रविष्टि है, जो फिल्म है, उसका नाम क्या, उसका भी नाम इस बार जल्लीकट्टू। तो याद रखें, दो वजह से आपका ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। आठवां क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में जारी किस वर्ष को रिकॉर्ड दूसरे सबसे गर्म वर्ष के रूप में दर्ज किया गया है? जी हाँ, ऐसा बहुत दिनों बाद हुआ है, या फिर यूँ कहें कि सिर्फ दो बार ही ऐसा हुआ है कि बहुत ही ज़्यादा जो आपके ईयर हैं, जो साल हैं, सबसे ज़्यादा गर्म रहे, यानी कि जो दूसरा है वो इस बार वो रहा 2020 जो गुजर गया। ठीक है ना, बहुत ही यूँ कहें कि अजीब सा साल रहा सभी के लिए। ठीक है, हम्म, तो 2020 में क्या हुआ, वो आपका रिकॉर्ड दूसरा सबसे गर्म वर्ष रहा। तो पहला कौन था भाई? तो 2016 था रिकॉर्ड सबसे गर्म वर्ष। अब ये कैसे पता चला? जब से रिकॉर्ड इसका रखना शुरू किया गया। कब से रखना शुरू किया गया? तो नासा के द्वारा अठारह सौ अस्सी, अस्सी से इसका रिकॉर्ड रखना शुरू किया। हालांकि पहले नासा नहीं थी, ठीक है, हाँ, तो उसके पहले यूएसए में एक और एजेंसी थी, कौन सी? National centre for environmental information. तो उसने कहा 1880 से जब से उसने रिकॉर्ड रखना शुरू किया है तब से लेकर के अब तक 2020 आपका दूसरा सबसे गर्म वर्ष रहा। ठीक है, ऐसा क्यों है कि आप, क्यों आप सभी जानते हैं कि लगभग 250 साल पहले क्या हुआ, इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्री, इंडस्ट्री रेवोल्यूशन शुरू हुआ, औद्योगिक क्रांति शुरू हुई। तब से क्या है, सी ओ टू का जो लेवल है वो लगभग 50% तक बढ़ चुका है और मीथेन का जो लेवल है वो लगभग 2 गुना हो गया है। तो इससे क्या है, ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ावा हो रहा है, तो पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है और पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो लगभग 1 डिग्री अब तक बढ़ चुका, बढ़ चुका है। ठीक है, तो जो 2020 है साल वो आपका दूसरा सबसे गर्म वर्ष रहा और पहला सबसे गर्म वर्ष आपका 2016 था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो आज के वीडियो में सिर्फ 8 ही क्वेश्चन थे। अब ले लेते हैं कल के क्वेश्चन का जवाब। हाल ही में चर्चित सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस ने किस फ्यूचर सिटी का अनावरण किया? ठीक है, तो कुछ लोगों ने सही जवाब दिया, कुछ लोगों ने गलत भी जवाब दिया। तो इसका सही जवाब है द लाइन. इसमें कोई सड़क नहीं होगी, कोई रोड नहीं होगी। इसमें ट्रांसपोर्ट के लिए क्या होगा, एक तरह से क्या है, रोबोटिक कार्स या फिर कहेंगे बॉट टाइप में इसके आपको यूज़ किए जाएंगे, उसी से ही ट्रांसपोर्ट सभी किया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आप ले लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे. इसका जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हाल ही में चर्चित एक बार फिर से गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि में बदलाव किया गया, अब किस देश के मुख्य अतिथि होंगे? ठीक है, चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा हमें जरूर से बताएं। आपके मन में कोई सवाल, कोई डाउट, कोई दिक्कत या कोई सजेशन तो वो भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आप हमें फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएंगे। हमारी वेबसाइट भी है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा और यहाँ तक अगर आ गए हैं बिल्कुल आखिरी तक अगर आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आप कोई वीडियो मिस ना कर सकें। ठीक है, आपके सहयोग की हम पूरी आशा करते हैं और हमें बहुत भी ज़रूरत भी है। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।